बहुत ही सीरियस टॉपिक है एक। मैं सिर्फ अपने बच्चों से नहीं बात कर रहा हूँ, मैं कुछ बुद्धिजीवियों से भी बात कर रहा हूँ इस वक्त, जो आज की डेट में पता नहीं क्या सोचते हैं। आज यहाँ पे जो बात होने वाली है कि वो है इंटरप्रिटेशन ऑफ रिलीजियस बुक्स। जो भी हम लोगों के धर्म ग्रंथ होते हैं, किसी भी धर्म के, उनको आपने किस हिसाब से समझा है, उसके ऊपर बात होगी। टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग है, डिबेटेबल है, लेकिन मैं चाहता हूँ आप इसे ढंग से समझिए, ठीक है। आप एक स्टूडेंट हैं, आप एक समझदार इंसान हैं, अगर आप रियलिटी में एक वाइज पर्सन हैं तो आप इस बात को बहुत अच्छे से समझेंगे और आप उसी हिसाब से रिएक्ट करेंगे। यहाँ पे कोई भी हेट स्पीच, कोई भी निगेटिव कमेंट नहीं होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे जो बात होगी वो तर्क होंगे, ठीक है, कुतर्क नहीं होंगे। और आप मुझे कुतर्क दे के अगर काटना चाहेंगे इस वीडियो में तो वो गलत होगा, ठीक है। जैसे कि हम लोगों का ही है Religion, किसी और का भी Religion है, बहुत सारे Religion बनाए गए, उन सब में रिलीजियस टेक्स्ट लिखे गए, वो सब एज ए कॉन्स्टिट्यूशन वर्क करते हैं। जब प्राचीन काल की बात करें, बहुत एंशियंट टाइम की, तब क्या था, कोई भी आपका कॉन्स्टिट्यूशन नहीं था, किसी भी कॉन्स्टिट्यूशन बॉडी ने कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बनाया था, लोगों के रहने के लिए किस हिसाब से रहना है, किस हिसाब से काम करना है, कुछ नहीं बताया था। तो उस वक्त लोग अपना जंगली पना, रियलिटी बोल रहा हूँ, कड़वे लगेंगे लेकिन शब्द सही हैं, जंगली पना अपना छोड़कर इंसानियत के साथ जीने लगे। इसके लिए रिलीजियस बुक्स लिखी गई, लोगों को बताया जाता था। पेड़ नहीं काटने के रिलेटेड जो भी चीज़ें हुई उसके लिए बता दिया कि हाँ भाई ये आपके धर्म से जुड़ा हुआ है, ठीक, आप पेड़ नहीं काटेंगे। सुनते जाना, पॉइंट्स बहुत अच्छे हैं और बहुत ही कम लोग आपको ये बात बताते हैं, आपको समझ भी नहीं आता है दूसरी चीज़ें। आपको पेड़ नहीं काटने ये बताने के लिए उसे Religion से जोड़ दिया, ठीक है। दूसरी बात कि आपको कुछ भी गलत करना है, ठीक है, तो आप कर नहीं सकते, ऊपर वाला देख रहा है, फिर वो ऊपर वाला कोई भी हो आपका। मैं यहाँ पर्टिकुलर पे नहीं जाऊँगा, मैं हर एक धर्म का क्रिटिसाइज़ कर रहा हूँ आज की डेट के हिसाब से, क्योंकि लोगों ने उसे किस हिसाब से अपने अकॉर्डिंग इंटरप्रिटेशन कर लिया उसका, उसमें लिखा कुछ और है, उसे अपने अकॉर्डिंग चेंज करे पड़े हैं, लोगों को उस हिसाब से बहका रहे हैं कि ये नहीं ये करो, ये नहीं ये करो। जिस तरीके से लोग बिहेव करते हैं ना लोगों के साथ, मुझे कतई पसंद नहीं आता, समझना। जो वर्ण सिस्टम था ना, वर्ण सिस्टम के बारे में बात करता हूँ आज, जो हम लोगों के वेदों में लिखा हुआ है वर्ण सिस्टम। चार वर्ण कौन कौन से? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, ठीक है। जब क्षत्रिय है, इसका इंटरप्रिटेशन समझो, गलत तरीके से मत लो, इंटरप्रिटेशन समझो किस हिसाब से वो वहाँ लिखा गया था वो चीज़ समझो, फिर उसके बाद बहस करना।
समझो। ब्राह्मण। ब्राह्मण का मतलब जिसके पास बुद्धि बहुत ज़्यादा है। कोई कहीं पैदा होने से ब्राह्मण नहीं हो जाता, याद रखना। बेवकूफ़ इंसान कभी ब्राह्मण नहीं हो सकता। ब्राह्मण मतलब ब्रह्म को जानने वाला, ब्रह्म का मतलब होता है ज्ञान। जो ज्ञान को जानता है वो ब्राह्मण है। कोई किसी भी Religion का हो सकता है, कोई किसी भी Caste का हो सकता है। क्लियर? ब्राह्मण क्लियर है? ठीक, क्षत्रिय। क्षत्रिय का मतलब जो बेस्ट फाइटर हो, बेस्ट फाइटर। फौज में इतने सारे लोग जाते हैं, ठीक है, बेस्ट फाइटर होते हैं, और Religion देखा जाता है, कुछ देखा जाता है? तो बेवकूफ़ों के तरीके से बात नहीं करने की ज़रूरत है यहाँ पे। चीज़ों को समझो, ढंग से समझा रहा हूँ। और मुझसे कोई भी ये बात नहीं कहने की ज़रूरत है हाँ भाई तुम ब्राह्मण हो, तुम क्षत्रिय हो, तुम वैश्य हो, शूद्र हो, तो तुम्हारे साथ बहुत अच्छा होगा, हमारे साथ बहुत ख़राब होगा। ये जो है ना, ये टेंडेंसी पूरे भारत को ख़राब कर देगी। नेक्स्ट, वैश्य। वैश्य का मतलब होता है जो इंसान इतनी उसके पास बुद्धि है कि वो बिजनेस खड़ा कर सकता है, बड़ा कर सकता है, बिजनेस कर सकता है। जो इंसान जो बेस्ट बिजनेसमैन हो उसे बोलते हैं वैश्य। चाहे वो किसी भी क्रीड, Caste, सेक्स, जेंडर किसी का भी हो, याद रखना। और लास्ट है शूद्र। शूद्र का मतलब भी जानते हो? किसी भी इंसान को कहते थे कि भैया तुम उस Caste में पैदा हुए हो, Caste के बेस पे कभी भी आपको इंसान को जज नहीं करना है, ठीक है। ये जो चार वर्ण बता रहा हूँ ना, इनके अकॉर्डिंग आपको जज करना है। शूद्र का मतलब होता है जो सबसे ज़्यादा मेहनत करे, जो सबसे ज़्यादा मेहनत करे होता है शूद्र। अब बताता हूँ आपको कि ये कहाँ से निकले हैं। हम लोगों के उपनिषदों में, हम लोगों के जो वेद हैं उसमें लिखा हुआ है कि ब्राह्मण मतलब ब्रह्मा के दिमाग से निकला हुआ इंसान या फिर सर से निकला हुआ इंसान, ठीक है। बाजुओं से निकला हुआ क्षत्रिय, पेट से निकला हुआ वैश्य और जंघाओं से निकला हुआ शूद्र, ठीक। अब जरा इस चीज़ को इंटरप्रेट ढंग से करो, ढंग से इस चीज़ को समझो, क्या मतलब है इस चीज़ का। यहाँ से निकला हुआ मतलब बुद्धि तेज होगी, बुद्धि का एरिया है ना ये, ठीक है। तो यहाँ पे दिमाग है, तो दिमाग वाला काम जो सबसे अच्छा करेगा वो होगा ब्राह्मण। भुजाओं का काम लड़ना, बचाव करना, सिर्फ लड़ना ही नहीं होता है, बचाव भी करना होता है, ठीक है। तुम्हारे पास बहुत ज़्यादा बहादुरी है, तुम दूसरों को मारते रहते हो, ठीक। तुम्हारे पास बहुत ज़्यादा बहादुरी है, लोगों की हेल्प करो, बहुत ज़्यादा ताकत है ना, लोगों की हेल्प करो जाके। थर्ड, पेट पालने के लिए क्या चाहिए? पैसा चाहिए, ठीक है। तो पेट उधर से निकला हुआ है वैश्य, जो सबसे ज़्यादा पैसा कमा सके, जो सबसे ज़्यादा पैसा कमा सके, जो बिजनेस माइंडेड हो, वैश्य, ठीक। और रही बात जंघा है, जंघा का क्या काम है? मजबूती देना, पूरी बॉडी को स्ट्रेंथ देना। तो इन तीनों को, ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य को संभालने वाले कौन?
शूद्र। इनके अंडर में काम कौन करता है? मेहनत कौन करता है? ये बैठे रहते हैं, इनके अंडर में काम कौन कर रहा है? शूद्र कर रहा है। वो नहीं होगा काम कौन करेगा? बैठे रहोगे ठप हो जाएगा बिजनेस। इतने बड़े बड़े मालिक हो गए मिल के लोग, ठीक है, इतनी बड़ी बड़ी कंपनियाँ हैं, ठीक है, उनके अंडर में काम कौन कर रहा है? कौन काम कर रहा है? मजदूर काम कर रहे हैं ना। मजदूर हुए सारे के सारे शूद्र। अब कोई वहाँ पे किसी पर्टिकुलर Caste में पैदा होने की वजह से आपने उसे कहते तुम शूद्र हो, ठीक है, तुम ब्राह्मण हो, तुम क्षत्रिय हो, तुम वैश्य हो, तो बेवकूफ़ियत वाली बात कर रहे हो यार तुम लोग। मेरे भाई इस चीज़ को समझो, आपका जो वर्ण सिस्टम है उसके अकॉर्डिंग आपको लोगों को अलग करना है, लेकिन आज की डेट में आपको करना ही नहीं है यार। क्यों नहीं समझ आता आपको? आपको करना ही नहीं है। आपको इस चीज़ को समझना है, हर एक इंसान इक्वल है। अब Religion की बात कर लो, बहुत दिन हो गए तो Religion की बात नहीं हुई ना, Religion की बात कर लो, ठीक है। हर एक Religion का रिलीजियस टेक्स्ट कहीं भी उसमें कोई भी गलत चीज़ नहीं लिखी हुई है, कहीं भी उसमें कोई भी चीज़ गलत नहीं लिखी हुई है, ठीक है। लोगों को पता नहीं होता है, लोगों को पता नहीं होता है, लोगों को पढ़ाने आते हैं लोग, रिलीजियस टेक्स्ट पढ़ाने आते लोग, पंडित जी आएंगे, मौलवी जी आएंगे, ठीक है, चर्च वाले पोप साहब आएंगे, ठीक है, और आ, क्या कहते हैं, और भी लोग आएंगे, हम्म, वो सब अपने अकॉर्डिंग ही उन्हें जो उन्हें जो पढ़ाया गया है, उन्हें जो पढ़ाया नहीं गया, उन्हें जो सुनाया गया है, वो बोलते चले जाते हैं। आप उसे फॉलो कर रहे हो? क्यों फॉलो कर रहे हो यार? आपके पास दिमाग है, मेरी बात समझो, मेरी बात समझो, आपके पास दिमाग है, आप अपने रिलीजियस टेक्स्ट को खोलो, रियल वाला जो ओरिजिनल हो उसे आप खोलो, ठीक है, उसे आप पढ़ो, उसे समझो, क्योंकि आपके पास दिमाग है, आप चीज़ों को पढ़ सकते हो, आप चीज़ों को समझ सकते हो। मेरा मानना है जो भी आपको सुनाया गया है उस चीज़ को एक साइड रख के, उस चीज़ को एक साइड रख के आप ज़रा सोचना, जब आप खुद पढ़ रहे हो और आपका जो दिमाग, सच्चा जो दिमाग है वो जो कह रहा है कि भाई इसका मतलब क्या है, क्या इसका मतलब ये है कि इस वाले धर्म के लोग अच्छे हैं, इस वाले धर्म के लोग ख़राब हैं, या इसका मतलब ये है कि क्या कहते आ, सब लोग ऊपर वाले की संतानें नहीं हैं। तो इस चीज़ को समझो। लोगों में ये जो चीज़ें आ रही हैं ना कि भाई वो मेरे धर्म का नहीं है, वो मेरे Religion का नहीं है, वो मेरी Caste का नहीं है, ठीक है, भाई तुम लोग भारत को तोड़ डालोगे, बांट डालोगे। हम सब एक है, याद रखना, हम सब एक हैं, और हमारा जो धर्म होना चाहिए ना सिर्फ एक होना चाहिए। हम सब का धर्म सिर्फ एक होना चाहिए, वो है इंसानियत। हम लोग के रिलीजियस टेक्स्ट में क्या लिखा है? भूखे प्यासे जानवर इंसान तक को पानी पिलाओ, खाना खिलाओ, हाँ या ना?
है या नहीं? अच्छी बात है या नहीं? इस चीज़ को आप समझो। आप तो समझते हो नहीं भैया, नहीं पिलाएँगे क्योंकि अलग धर्म का है, पिला देंगे तो फिर हमारा भाई धर्म भ्रष्ट हो जाएगा, ठीक है, पिला देंगे तो हो जाएगा कि भैया नीची कास्ट का, ऊँची कास्ट का। पहली चीज़, कास्ट बकवास चीज़ है, कास्ट बकवास चीज़ है। बहुत सारी मूवीज़ में आपने देखा होगा, बहुत सारे लोगों ने आपको समझाया होगा, आपको समझ ही नहीं आता यार। आप लोगों में भेदभाव करने लगते हो और कुछ नहीं मिलता है तो भैया अपनी कास्ट में भेदभाव करने के लिए कलर का ले आते हो कि भैया देख तेरा कलर ऐसा है, मेरा कलर ऐसा है, तू मोटा है, तू पतला है। भाई ये क्या चीज़ है यार? किसी के जेनेटिकल इफेक्ट उसके ऊपर कुछ है, तुम्हें क्या दिक्कत है? तुम्हें कल को कोई प्रॉब्लम हो जाएगी क्या तुम्हारे घर वाले तुम्हें छोड़ देंगे? ये बेवकूफ़ियत वाली बातें करना छोड़ दो, इंसानियत लाओ, ठीक है, अच्छे इंसान बनो। और ये बोलना चाहूँगा अपने स्टूडेंट से, भाई देखो तुम सब दोस्त हो, लड़के हुए लड़कियाँ हुई, सबके सब इक्वल हो। ये मत समझना कि क्या कहते हैं लड़कियाँ हैं तो मतलब उन्हें बहुत ज़्यादा फेवर मिला, ऐसा कुछ नहीं है। तुम समझो तो, तुम समझना ही नहीं चाहते हो। शिकायतें करने से पहले अपने कर्म सुधार लो, अपने आप को सुधार लो। एक चीज़ याद रखना, पूरे देश को सुधारना है उससे पहले खुद को सुधार लो, बस काम ख़त्म। आप सबसे पहले खुद को सुधार लो, बस खुद से रोज़ कहो कि भाई मैं ऐसा नहीं करूँगा, मैं ये गंदगी वाली सोच नहीं रखूँगा अपने दिमाग में, मैं किसी के साथ भेदभाव नहीं करूँगा, चाहे धर्म के आधार पर हो चाहे जाति के आधार पर हो, ठीक है। समझ आई बात? लाइक करना, शेयर करना और लोगों तक पहुँचाना ये बात। Thank you.